सर्व प्रत्थम मैं स्वागत करती हूँ मानिने मंत्री श्री प्रकाश जावडेकर जी का कि उन्होंने अपने व्यस्त कारिकरम से हमारे लिए समय निकाल कर हमें गौरवानवित किया सर अपनी साठ साल की इस अभूत पूर्व यात्रा में दूरदर्शन ने कई उलेखनिय मुकाम हासिल किये हैं अपने प्रोग्राम्स के माध्यम से दूरदर्शन ने लोगों के दिलों में अपने लिए एक अलग पहचान बनाई है लेकिन आज एक कुछ खास ही और बहुत ही महत्वपूंड दिन है वो इसलिए कि आज से हम अपने प्रोग्राम्स में एक क्रांतिकारी बदलाव लापाएंगे हमारे मानिनी प्रधान मंत्री शी नरेंदर मोधी जी के डाइनामिक नेतिरत्रों में और आपके मार्ग दर्शन में हम अपनी प्रोग्रामिंग में आज से एक नया आयाम लापाएंगे इस अफसर पर मैं स्वागत करना चाहती हूँ प्रसार भारती परिवार के मुखिया चैर्मेन डॉक्टर सूरी प्रकाश जी का जिनोंने हमेशा हमें कुछ नया करने के लिए प्रोचसाहित किया है मैं स्वागत करती हूँ हमारे रेस्पेक्टेड सेक्रेटरी श्री अमित खरेजी का और मुझे ये कहने में अपार हर्श है कि यह प्रोजेक्ट इसलिए संभव हो पाया है कि उन्होंने हमें अपना पूरा सहयोग दिया और हमें आगे बढ़ने के लिए जो भी चाहिए था फंडिंग या जो भी सैंक्शन्स चाहिए थे वो हमें टाइमली उन्होंने प्रदान किया स्वागत है स्वागत करती हूँ हमारे सीयो श्री शशी शेखर विमपती जी का और मेंबर फाइनांस श्री राजीर सिंग का जिन्होंने हमें आगे बढ़ने के लिए हमेशा उतसा फाइद किया स्वागत है हमारे पीबी प्रिसार भारति के बौरड मेंबर श्री अशोक टेंडन जी का जो हमेशा हमारे साथ रहते हैं और हमेशा हमारा सपोर्ट हम उनका सपोर्ट हमें मिलता है इसके साथ शाथ चूकि समय की बहुत कमी है मैं जल्दी जल्दी सभी लोगो को और्गनाईस करने के लिए सपोर्ट किया. I would like to welcome additional Secretary Shri Atul Tiwari Ji, all the JS's who are here, Vikram Sahai Ji, Kalyani Anju Nigam Ji, DG Shahriyar Sahab, DG AIR Shahriyar Sahab, मैं और भी कई लोगों का स्वागत करना चाहती हूँ, जिसमें से हैं DG News, Shri Mayank Agarwal Ji, Ira Joshi Ji, of course हमारे ENC Shri मौरिया जी, इसके अलावा यहां पर उपस्थित, प्रसार भारती के, दूरदर्शन के, AIR के और मंत्राले के सभी साथियों का अभिनंदन और हार्दिक स्वागत करना चाहती हूँ, जैहन